और अब आगे बढ़ते हैं। भारतीय जनता पार्टी की संसदीय दल की बैठक आज होने जा रही है। इस बैठक को प्रधानमंत्री मोदी संबोधित करेंगे। लोकसभा चुनाव में अप्रत्याशित जीत के बाद बीजेपी के संसदीय दल की यह पहली बैठक है। बैठक सुबह साढ़े नौ बजे से संसद भवन के लाइब्रेरी में जीएमसी बालायोगी सभागृह में होगी। पीएम मोदी अपने लगभग 380 सांसदों के लिए इसमें एजेंडा तय कर सकते हैं। संसद में बीजेपी सांसदों की ये अब तक की सर्वाधिक संख्या है। बैठक में मौजूदा सत्र की अहमियत का जिक्र करने के अलावा प्रधानमंत्री मोदी के दूसरे कार्यकाल के लिए मई में शपथ लेने के बाद उनकी सरकार द्वारा लिए गए अहम फैसलों का भी उल्लेख किया जा सकता है। लोकसभा चुनाव के बाद संसद के मौजूदा सत्र में बीजेपी नीत एनडीए सरकार अपना पहला बजट पेश करेगी। आगे बढ़ते हैं। तीखी बहस के बाद राज्यसभा ने जम्मू और कश्मीर में राष्ट्रपति शासन बढ़ाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। अगले छह महीने के लिए यह प्रस्ताव तीन जुलाई से प्रभावी होगा। इसके साथ ही राज्यसभा ने जम्मू कश्मीर रिजर्वेशन बिल 2019 को भी ध्वनिमत से पारित कर दिया है। ये दोनों प्रस्ताव पिछले शुक्रवार को ही लोकसभा से पारित हो चुके हैं। बता दें आपको, तृणमूल कांग्रेस, समाजवादी पार्टी और बीजू जनता दल ने भी आखिर में समर्थन देने की घोषणा कर दी थी। इससे पहले कांग्रेस के नेता गुलाम नबी आजाद ने चुनाव कराने को लेकर सरकार की मंशा पर सवाल खड़े किए थे, जिस पर अमित शाह ने तीखा जवाब दिया। उन्होंने राष्ट्रपति शासन लगाने के आंकड़े सामने रखते हुए कहा कि सबसे ज्यादा बार आर्टिकल तीन सौ छप्पन का प्रयोग कांग्रेस की सरकारों ने किया है। शाह ने यह भी कहा कि राज्य में विधानसभा चुनाव के लिए चुनाव आयोग जब भी तैयार होगा, केंद्र सरकार एक दिन भी देरी नहीं करेगी।